Hello everyone, welcome to our channel MCB MCB. आज एक बहुत ही simple and easy saree kuchu design बनाएंगे। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए ये मैंने ten strands of silk thread लिया है और ये भी मैंने ten strands of silk thread लिया है। आज हम सिर्फ इन्हीं दो सिल्क थ्रेड को यूज़ करते हुए डिज़ाइन बनाएंगे। सबसे पहले हमें पल्लू पे टेप और मार्कर की मदद से एवरी हाफ इंच के डिस्टेंस पे मार्क कर लेना है। जितना हो सके उतना कम डिस्टेंस पे हमें मार्क करना है। नेक्स्ट हमें ten strands of silk thread लेना है। ये जो हमने मार्क किया हुआ है, इस मार्क के ऊपर से इस नीडल को हम पास कर लेंगे। इन सभी सिल्क थ्रेड को नीट करते हुए हमें यहाँ पे थोड़े से लॉन्ग थ्रेड्स रखने हैं। नेक्स्ट हमें एक्सेस सिल्क थ्रेड को कट कर लेना है। उसके बाद इन सभी सिल्क थ्रेड को नीट करते हुए एक टाइट नॉट बनाना है। पल्लू के नज़दीक अच्छे से एक टाइट नॉट बनाएंगे। नेक्स्ट हमें फिर से पर्पल कलर का सिल्क थ्रेड लेना है और ये जो नेक्स्ट वाला मार्क है यहाँ पे इस नीडल को पास कर लेंगे। उसके बाद इन सभी सिल्क थ्रेड को नीट करते हुए थोड़े से लॉन्ग थ्रेड छोड़ते हुए एक्सेस सिल्क थ्रेड को कट कर लेंगे। और अब नेक्स्ट हमें इन सभी सिल्क थ्रेड को नीट करते हुए पल्लू के नज़दीक ऊपर की ओर एक टाइट नॉट बनाना है। अच्छे से एक टाइट नॉट बना लिया है। इस तरीके से हमने पर्पल कलर के दो थ्रेड्स बना लिए हैं। नेक्स्ट हमें रेड कलर का सिल्क थ्रेड लेना है और इसी तरह से रेड कलर के भी दो थ्रेड्स बनाने हैं। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन बहुत ही इजी है, Beginners भी इसे इजीली बना सकते हैं। आप इस डिज़ाइन को fancy saris, light weight saris, also dupatta पे भी बना सकते हैं। ये डिज़ाइन बहुत ही ब्यूटीफुल भी है। I hope आपको ये डिज़ाइन ज़रूर पसंद आएगा। इस तरीके से हमें दो थ्रेड्स बनाने हैं। फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं हमने यहाँ पे पर्पल कलर के दो और रेड कलर के दो बनाए हैं। इसी तरीके से हमें कंटिन्यू करना है। फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं हमने एवरी हाफ इंच के डिस्टेंस पे सभी थ्रेड्स बना लिए हैं। नेक्स्ट हमें ये जो स्टार्टिंग के तीन थ्रेड्स हैं इन्हें लेना है, बाकी के हम साइड कर देंगे। उसके बाद ये जो फर्स्ट वाला थ्रेड है इसे साइड रखना है। सेकेंड वाला थ्रेड छोड़ के थर्ड वाला ये जो रेड कलर का थ्रेड है इसमें हमें इक्वली दो पार्ट्स बनाने हैं। नीटली इन थ्रेड्स में हमें दो पार्ट्स बनाना है। उसके बाद सेकेंड वाला पार्ट साइड में रखेंगे और इस पार्ट को स्टार्टिंग का ये जो पहले वाला पार्ट है इस पार्ट को इन दोनों को मिलाते हुए हल्का सा ट्विस्ट करके थोड़े से डिस्टेंस पे, लगभग वन इंच के डिस्टेंस पे हमें यहाँ पे इन दोनों थ्रेड्स को मिलाते हुए एक नॉट बनाना है।
सेकेंड वाला थ्रेड हमने स्किप किया हुआ है। फर्स्ट वाला थ्रेड फुल लेना है, थर्ड वाले थ्रेड में दो पार्ट्स बनाने हैं। और अब नेक्स्ट हमें सेकेंड वाले इस थ्रेड को नीट करते हुए साइड रखना है। उसके बाद इसे भी नीट कर लेंगे। नेक्स्ट वाला ये जो थ्रेड है इसमें हमें इक्वली दो पार्ट्स बनाने हैं। सेकेंड वाला पार्ट साइड में रखते हुए इस पर्पल कलर के थ्रेड को और इस सेकेंड वाले पार्ट को, इन दोनों को मिलाना है। नीटली इन सभी सिल्क थ्रेड को मिलाते हुए हल्का सा ट्विस्ट करके लगभग वन इंच के डिस्टेंस पे हमें यहाँ पे इन दोनों थ्रेड्स को मिलाते हुए एक टाइट नॉट बनाना है। इस तरीके से अच्छे से एक टाइट नॉट बनाएंगे। और अब नेक्स्ट हमें इन थ्रेड्स को ऊपर की ओर स्लाइड कर देना है। फिर से हमें इन सभी सिल्क थ्रेड को नीट कर लेना है। इस नेक्स्ट वाले थ्रेड में हमें दो पार्ट्स बनाने हैं। एक पार्ट को साइड में रखते हुए इस पार्ट को और ये जो पहले वाला पार्ट है इस पार्ट को, इन दोनों को मिलाते हुए ये जो बीच का थ्रेड है इन्हें नीट करते हुए हम साइड रख देंगे। एक पार्ट सेंटर वाला हमने स्किप करना है और इन दोनों पार्ट्स को मिलाते हुए हल्का सा ट्विस्ट करके एक टाइट नॉट बनाना है। ये देख सकते हैं इस तरीके से वन इंच के डिस्टेंस पे हमें एक नॉट बनाना है और इसे हम ऊपर की ओर स्लाइड कर देंगे। नेक्स्ट हमें ये जो पर्पल कलर का थ्रेड है इसमें हमें दो पार्ट्स बनाने हैं। एक पार्ट साइड में रखते हुए इस पार्ट को और इस पार्ट को दोनों को मिलाते हुए सेंटर वाला पार्ट हमें स्किप करना है। इन दोनों मिला के हल्का सा ट्विस्ट करके लगभग वन इंच के डिस्टेंस पे हमें मार्क कर लेना है, सॉरी नॉट बनाना है। अच्छे से एक टाइट नॉट बनाएंगे। फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं इस तरीके से ये डिज़ाइन कुछ इस तरीके से आएगा। बहुत ही इजी एंड नीट डिज़ाइन है। दिखने में थोड़ा सा कंफ्यूजन लग सकता है बट बनाने में ये डिज़ाइन बहुत ही इजी है। लगभग वन आवर के अंदर अंदर आप इस डिज़ाइन को इजीली बना सकते हैं। फ्रेंड्स इसी तरह से मैंने सिंपल से सारी dupattakuchu डिज़ाइन बनाए हुए हैं। उनमें से जो लेटेस्ट है उनका लिंक मैंने ऊपर आई बटन में दे दिया है, ऑल्सो वीडियो के एंड में भी दे दिया है। नॉर्मल सेविंग नीडल से और भी सारी कुचू टसल्स डिज़ाइन बनाए हुए हैं, उसका एक प्लेलिस्ट बनाते हुए उसका लिंक मैंने एंड में दे दिया है। फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं हमने थोड़ा सा वर्क बना लिया है। इसी तरीके से हमें थ्रेड वर्क कंटिन्यू करना है। लास्ट में हमें इन सभी थ्रेड्स को पहले ऊपर की ओर स्लाइड कर देंगे। यहाँ पे हमें दो रेड कलर के, दो पर्पल कलर के सिल्क थ्रेड हैं। नेक्स्ट हमें इन दोनों थ्रेड्स को लेना है और बीच में एक थ्रेड गैप छोड़ना है। इन दोनों थ्रेड्स को मिलाते हुए हल्का सा ट्विस्ट करके लगभग वन इंच के डिस्टेंस पे हमें एक टाइट नॉट बनाना है।
उसके बाद इन थ्रेड्स को भी हम ऊपर की ओर स्लाइड कर देंगे। और अब नेक्स्ट हमें लास्ट में ये जो बचे हुए दो थ्रेड्स हैं, इन दोनों थ्रेड्स को भी मिलाते हुए हल्का सा ट्विस्ट करके टाइट नॉट बनाना है। फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे इस डिज़ाइन को बनाने के लिए ten strands of silk thread लिया है। आप इससे भी थिक बनाना चाहते हैं तो fifteen strands of silk thread भी यूज़ कर सकते हैं। और अब लास्ट में ये कुछ इस तरीके से आएगा। नेक्स्ट हमें ये जो सिल्क थ्रेड है, इन सिल्क थ्रेड में इन नीडल को इंसर्ट करते हुए एक बिग होल वाला बीड इंसर्ट करना है और इन सिल्क थ्रेड को नीट करते हुए ये जो बीड है, इस बीड के नज़दीक ही एक टाइट नॉट बनाना है। फ्रेंड्स, ये बीड्स ऑप्शनल है, आप सिर्फ सिल्क थ्रेड को भी यूज़ करते हुए इस डिज़ाइन को बना सकते हैं या फिर आप इस तरीके से एक एक बीड भी यूज़ कर सकते हैं। ये विदाउट टेसल्स वाला वर्क है, हमें यहाँ पे इतना ही थ्रेड वर्क करना है। इन सभी सिल्क थ्रेड में से इस नीडल को पास कर लेना है और एक बिग होल वाला बीड इंसर्ट करते हुए इस बिग होल वाले बीड के नज़दीक ही एक टाइट नॉट बनाते हुए वर्क को कंटिन्यू करना है। इस बीड के नज़दीक ही एक टाइट नॉट बनाना है। नेक्स्ट आप चाहो तो यहाँ पे टेसल्स भी बना सकते हैं। इसी तरीके से कंटिन्यू करना है। लास्ट में हमें ये जो एक्सेस सिल्क थ्रेड है, इन्हें हमें नीटली ट्रिम कर लेना है। इक्वल साइज़ पे इस तरीके से ट्रिम करते हुए वर्क को कंप्लीट कर लेंगे। फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं अब ये वर्क कंप्लीट हो गया है। बहुत ही सिंपल एंड इजी डिज़ाइन है। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस करके ऑल पे क्लिक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट videos में, तब तक के लिए thanks for watching, see you soon, bye bye.